तीन का फ़र्स्ट कह रहा है पंद्रह को तीन ऐसे भागों में बांटें कि वे A.P में हो और उनके वर्गों का योगफल 83 हो जाए। इनके वर्गों का योगफल 83 हो जाए, यह भी ध्यान देना है, ठीक है? तो यहाँ मान लेते हैं, माना माना A.P की तीन संख्याएँ तीन संख्याएँ कौन कौन सी हो जाएँगे? तीन A.P में ही ना है जी। ए माइनस डी ए और ए प्लस डी है। ए प्लस डी है। क्या कह रहा है प्रश्न से कि इनका योग क्या हो जाएगा? मतलब पंद्रह को ही ना तीन भागों में बांटे हैं, यानी कि इनका योग जो होगा पंद्रह हो जाएगा। ठीक है ना? बहुत सिंपल है, इनका योग जो हो जाएगा वह पंद्रह हो जाएगा। तो डी से डी कट जाएगा, तीन ए बराबर पंद्रह, इसको ले जाएँगे भाग में ए का मान पाँच। चलिए, अब क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि इनके वर्गों का योग तिरासी है, यानी कि ए माइनस डी का स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर और प्लस में ए प्लस डी का स्क्वायर बराबर में तिरासी। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। एक जगह पाँच रख देते हैं, पाँच माइनस हो जाएगा डी, पाँच माइनस डी का स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर और प्लस पाँच प्लस डी का स्क्वायर, ठीक है, और बराबर में तिरासी। यहाँ सॉल्व करते हैं माइनस बी के होल स्क्वायर, पाँच square minus two into five into D plus D का स्क्वायर, और यहाँ पाँच का स्क्वायर ऐसे ही रहने दो, यहाँ भी पाँच का square plus two into five into D और प्लस में डी का स्क्वायर बराबर में एटी थ्री। तो देखो तो यह यह कट जाएगा, डी स्क्वायर डी स्क्वायर क्या हो जाएगा, टू डी स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस और पच्चीस, तो पचहत्तर लिख देते हैं, बराबर में तिरासी। इसको ले जाकर घटाएँगे तो दो डी स्क्वायर बराबर तिरासी माइनस पचहत्तर, कितना आ जाएगा घट के आठ आएगा ना, दो डी स्क्वायर बराबर आठ, ठीक है। ये ले जाएँगे भाग में, यानी डी स्क्वायर बराबर फोर हो जाएगा, और स्क्वायर को उधर भेज देंगे तो रूट लग जाएगा, प्लस माइनस भी लगेगा, यानी डी का मान प्लस माइनस दो, तो केस दो बन जाएँगे, एक प्लस में एक बार माइनस में लेना होगा ना, ए का वैल्यू पाँच और डी का वैल्यू दो, ठीक है। तो यहाँ से हमारी तीन संख्याएँ क्या कौन कौन सी होंगी, तो पहली संख्या, पहली संख्या या पहला भाग भी लिख सकते हैं, पहली संख्या ए माइनस डी है, पाँच माइनस दो यानी कि तीन। दूसरी संख्या, दूसरी संख्या तो दूसरी संख्या आपकी ए है यानी कि पाँच। तीसरी संख्या, तीसरी संख्या तो तीसरी संख्या आपकी ए प्लस डी है यानी कि पाँच प्लस दो सात हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे तीन पाँच और सात यह संख्या हो गई, और केस दूसरा क्या हो जाएगा, ए बराबर पाँच और डी बराबर माइनस का दो। तो पहली संख्या, पहली संख्या ए माइनस डी यानी कि पाँच माइनस माइनस दो यानी प्लस हो जाएगा पाँच दो सात। दूसरी संख्या, दूसरी संख्या तो दूसरी संख्या ए है यानी कि आपका पाँच, और तीसरी संख्या तो तीसरी संख्या, तीसरी संख्या ए प्लस डी ना यानी कि पाँच प्लस माइनस दो, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा और ये आ गया तीन। तो यहाँ से आंसर आ गया इसका तीन पाँच सात या सात पाँच तीन, समझ गए। चलिए अब।